शिमारू के नई वडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें नहीं करेंगे हम तुम जो तेरी वज़े से इतने खास दिन का संप्यानाश हो गया रिच्चा और यश की शादी की तारिक पैखने के लिए गिरी राच्ची रिशी के इस्ते आये थे लेकिन तेरे कारनावों की वज़े से उन्होंने घर की चौकट के अंदर पैर तक नहीं रखा पात साल इंतजार किया है विच्चा और यश के साथ साथ इस पूरे परिवार में और तूने इंतजार खटम होने से पहले ही उसमें ग्रहे लगा दिया तुस्ते क्या रिच्च और यश की खुशी देखी नहीं जा रहे क्या हाँ जै श्री रधे ताव जी एक मिनट मेरी बात तो सुनिये वह रिच्चा और यश रोध बेसबरी इंसान को विनाश की तरफ धगेलती है सुबोत इसलिए जो हम बात कह रहे हैं उसे समझो और हम पर जबरंदबाद डालने यह श्री राथ ह। ताव जी अठी है और बहुत रोकर रोकरण रोकर यह तो तो ताव जी की काडिए जना लेकिन वो वापस किन जा रहे है आप जलदी चलिए ना अखर पता तो चले क्यों हुआ क्या है आप बिना बात के अंजली बट चिल आ रही है वह यह भचाने के तक अरिंपोर्टन यह नहीज के हैंleş का यह और मीरी शादी हो या नहीं हम, इस बाक्त नहीं ही पड़ता है यह किसे बांग गणत करी मुझसे? मैं तो प्रॉट करनि दूनाने से मतलल है तो क्या गलत का है? रिच्छा के दिल पर क्या गुजरी होगी कभी सोचा है तुमने? पर दो कर दो कि दो कर दो कर दो कर दो कि अज़िन नाम की अनाथ को हमारे गर में लाने की क्या ज़र अर्ती? भावी आप मेरी बात से अए भाई साब इसको पालने पोसने में क्या खर्चा नहीं होता? तीन तीन वक्त का खाना, कपड़े लगते, बिमार पढ़ जाए तो दिवाईयों का अखर्च, दॉक्टर कीफीस, क्यों डाल दिया हम पर ये अनजली नाम का बोच्छ? भाई साब, आपने हमारे साथ बहुत गलत किया. माई, क्यार आपनों से लाइम मशिन चलाना सिखा सकती है? आमें भी आपकी तरह हैं, लिटो को पाल जी के लिए बोस्त बना देयां, और उन्हें बेच के जो पासे में लेंगे, आम बाउजी को देदेगे, बाउजी बहुत कुछ हो जाएगी और आमें बोच भी ने संजेगी. पांच साल इंतजार किया है विच्चा और यश के साथ साथ इस पूरे परिवाद में, और तूने इंतजार ख़तम होने से पहले ही उसमें ग्रहे लगा दिया, यहां हुआ अलका भाभी, हमने अभी अभी ताउजी की गाड़ी बाहर जात हुए देखी अब, क्या हुआ था मुकेश ताउजी के अंदर ने से पहले ही वो आर्ती का दिया नीचे गरिया, और इसको वो गौर अशुप संकेत पाकर जो है दर्माजे के बाहर से वापिस लोट गया है, मैंने उन्हें बहुत मनाने की कोशिश की लेकिन उन्हें कहा कि ना ही वो आज यश और रिचा का करते है कि रिचा कहा है रिचा अपने कमरे में जो कुछ भी आ जुआ उसे हो बहुत तुखी है पिचारी पापा आप लोग चलिए मैं रिचा से मिलके आतो हो आपने तो अभी शामारत साथ दिया है ना गोपाद पिर आज क्या हो गया आज क्यों आज क्यों आपने सब कुछ देखकर भी अन देखा कर दिया आप ही बताई हम सपने में विर रिचा का बुरा सूच सकते हैं नहीं ना तो मेरे महुझी ये वाद क्यों नहीं समझती पजबन से लेके आज तक उनकी डाट फटकार को उनका आशिरवाद समझके हम सहते रहें लेकिन आज कुपाल आज तो उन्होंने सब के सामने सब के सामने अपर आथ उटा दिया जूट नहीं बोलेंगे लेकिन आज थोड़े नाराज तो हम आपसे भी हैं क्योंकि आपकी मर्जी के बिनन तो कुछ नहीं होता न कुपाल क्योंकि आपने हैं सक्योंकि नहीं क्योंकि कुपाल जी आपकी अंजलीन ने सुबे से कुछ भी नहीं खाया अब आप ही किसी तरह इसे कुछ खिराईए कर दो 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 जल, खाले, मैं किला दियूँ, जबाज, पिटे काल, अब चल्दी से हल्वा कतम करके रसोई में आजाना, यश जी आये है न, घर की दमाद है वो, उन्हें बिना कुछ खिलाए पिलाए तो भीज नहीं सकते न, जल्दी से खाले और आज़े, चल्दी से खाले और राजे, चल्दी पूरे पांस साल बात वापस लोटा है, मैं उससे मिली थत नहीं और अब, अब ये सब, हमें मिलने से कोई रोक सकता है, क्या अब, क्या है, क्या है, क्या है। झाल झाल पांच साल पूरे पांच साल बात देख रही हो तुम्हें यकीन नहीं होता कि ये सपना है या सच है बस अब कहीं मत जाना तुम कहीं मत जाना कभी नहीं अब हमें कोई अलग नहीं कर सकता अब हमें कोई अलग नहीं कर सकता आवा तुम रोते हो तो और सादा क्यूट लगती हो हमारी शादी की डेट फिक्स होने माली थी और फिर तुम्हारे बड़े दादू हमारी शादी की डेट जब फिक्स होगी तो होगी लेकिन उससे पहले मैं जमारे लिए कुछ करना चाहता हूं मतलब इर इंग में तुमारे लेंडन से लाया हूं हमारी एंगेजमेंट से पहले मैं जमें प्रपोस करना चाहता हूं मेरी प्यारे रिच्चा क्या तो मत्से शादी करोगी क्या है झाल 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 अभी अपने टीवी पर लगाएं शेमारू उमंग झाल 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 झाल